दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, 5 सितंबर के दिन हम देश के एक महान अध्यापक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्मदिवस teacher day के रूप में बड़े ही धूमधाम से मनाते आ रहे हैं। आज का यह दिन हमारे देश के उन सभी महान शिक्षकों को समर्पित है जो बहुत मेहनत करते हैं इस देश को आगे बढ़ाने में, इस देश का भविष्य बनाने में, जो सत्य की राह पर चलना सिखाते हैं, जीवन के संघर्षों से लड़ना सिखाते हैं। कोटि कोटि नमन है उन सभी शिक्षकों को जो हमें ईमानदारी से जीना सिखाते हैं, जो हमें ईमानदारी से जीना सिखाते हैं। एक बार फिर मेरे सभी आदरणीय गुरुजनों को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज इस शिक्षक दिवस के शुभ अवसर पर एक स्टूडेंट के दिल में अपने teacher के प्रति जो भावनाएं, जो फीलिंग्स छुपी हुई होती हैं, उन्हें बताने जा रहा हूं, जिसे वह कभी अपने teacher को महसूस भी नहीं होने देता है। क्या करे जनाब यह दिल के कुछ एहसासों, क्या करे जनाब यह दिल के कुछ एहसासों और मर्यादाओं से भरा रिश्ता ही कुछ ऐसा होता है। कुछ एहसासों और मर्यादाओं से भरा रिश्ता ही कुछ ऐसा होता है। ध्यान से सुनिएगा और गौर फरमाइएगा। जब हम आए थे आईटीआई कुंड मणेठी में पहली बार, जब हम आए थे कुंड मणेठी में पहली बार, सब अनजाने से लगते थे। जब हुई थी आपसे मुलाकात, जब हुई थी आपसे मुलाकात, तो आप बड़े ही स्ट्रिक्ट पर थोड़े स्वीट से लगे थे आप। फिर धीरे धीरे ये समय एहसासों से गुजरता गया, फिर धीरे धीरे ये समय एहसासों में गुजरता गया। एक अनजाने रिश्ते में यूं, एक अनजाने से रिश्ते में यूं अपनापन सा बढ़ता गया। फिर बढ़ने लगी शरारतें और दिन पिटने के आए, फिर बढ़ने लगी शरारतें और दिन पिटने के आ गए। सहमी हुई सी जिंदगी में कुछ मस्ती के पल भी छा गए, फिर सहमी हुई सी जिंदगी में कुछ मस्ती के पल भी छा गए। काम दिया जो आपने उसे पूरा ना करके लाते हम, काम दिया जो आपने उसे पूरा ना करके लाते हम। बना बहाना कॉपी है घर और लॉकर में, बना बहाना कॉपी घर है और लॉकर में, आपकी मार से बच जाते हम, आपकी मार से बच जाते हम। लो आ गया घंटा सरजी का, लो आ गया घंटा सरजी का, अब कुटन की बारी है। सीट बदल लो जल्दी से, पीछे की सीट भी खाली है। सीट बदल लो जल्दी से, पीछे की सीट भी खाली है। पर हैं गुरु वो अपने, पर हैं गुरु वो अपने, हर बात यूं समझ जाते हैं, हर बात यूं समझ जाते हैं। पहला नंबर कॉपी का वह पीछे से ही लगाते हैं।
पहला नंबर कॉपी का वह पीछे से ही लगाते हैं। क्या करे यारो आज, क्या करे यारो आज, हम फिर से ही पिट जाते हैं, हम फिर से ही पिट जाते हैं। यह मार नहीं प्यार है, यह मार नहीं प्यार है एक गुरु शिष्य के नाते का। अरे बन जाता है नाम और मुकद्दर, अरे बन जाता है नाम और मुकद्दर इससे अच्छे अच्छों का। जो शख्स अपने गुरुजनों के हाथों से कभी पिटा नहीं, जो शख्स अपने गुरुजनों के हाथों से कभी पिटा नहीं, वह क्या जाने क्या मोल है उसका, वह क्या जाने क्या मोल है उसका। लोहा भी बिन चोट हथौड़ों के बाजारों में कभी बिका नहीं, लोहा भी बिन चोट हथौड़ों के बाजारों में कभी बिका नहीं। बस कभी कभी करते हैं शरारत, बस कभी कभी करते हैं शरारत, वैसे तो रोज पढ़ते हैं हम। बैक बेंचर्स का मतलब यह तो नहीं कि सिर्फ बातों में लगे रहते हैं हम। चिंता है उसको, चिंता है आपको हमसे ज्यादा हम लोगों के फ्यूचर की। चिंता है आपको हमसे ज्यादा हम लोगों के फ्यूचर की। दिन रात पढ़ाया आपने कोई कसर न छोड़ी मेहनत की, दिन रात पढ़ाया आपने कोई कसर न छोड़ी मेहनत की। आपकी कही सब बातों को बड़े ध्यान पूर्वक सुनते हम, आपकी कही हुई बातों को बड़े ध्यान पूर्वक सुनते हम। मिलता मोटिवेशन गजब का, मिलता मोटिवेशन गजब का, और घंटों तक पढ़ लेते हम। अब घड़ी आई है उड़ान की, पंख सजाए बैठे हैं। अब घड़ी आई है उड़ान की, पंख सजाए बैठे हैं। कौन भरेगा कितनी उड़ान, यह आस लगाए बैठे हैं। कौन भरेगा कितनी उड़ान, यह आस लगाए बैठे हैं। वादा रहा यह आपसे, आपका विमान न झुकने देंगे हम। वादा रहा यह आपसे, आपका विमान न झुकने देंगे हम। परीक्षा की इस चुनौती में उम्मीदों पर खरे उतरेंगे हम। परीक्षा की इस चुनौती में उम्मीदों पर खरा उतरेंगे हम। बस है तमन्ना ईश्वर से हर जन्म में आपका साथ मिले, बस है तमन्ना ईश्वर से हर जन्म में आपका साथ मिले। आप गुरु और मैं शिष्य, आप गुरु और मैं शिष्य, यह रिश्ता ऐसा खास मिले। और क्या लिखूं मैं आगे, और क्या लिखूं मैं आगे, मेरे शब्द भी कम पड़ जाएंगे। और क्या लिखूं मैं आगे, मेरे शब्द भी कम पड़ जाएंगे। एक गुरु शिष्य के रिश्ते को, एक गुरु शिष्य के रिश्ते को अब हम बयां ना कर पाएंगे, अब हम बयां ना कर पाएंगे, अब हम बयां ना कर पाएंगे। Thank you.